कुछ दिन पहले मैं आपके सामने कुछ ऐसे म्यूचुअल फंड रखे थे जिसका परफॉर्मेंस धीरे धीरे कमज़ोर हो रहा था। It means कि ना ही वो म्यूचुअल फंड अपने बेंचमार्क के परफॉर्मेंस को बीट कर रहे थे और ना ही वो म्यूचुअल फंड अपने कैटेगरी एवरेज के रिटर्न को बीट कर रहे थे। रैंक विद इन कैटेगरी भी काफ़ी कमज़ोर देखने को मिल रहा था। मैं फ्लेक्सी कैप कैटेगरी से तीन म्यूचुअल फंड आपके सामने रखा था और वाकई में बताया था कि ऐसे म्यूचुअल फंड का परफॉर्मेंस धीरे धीरे काफ़ी कमज़ोर हो चुका है और अगर आपके Portfolio में है तो क्या डिसीजन लेना चाहिए। आज मैं आपके सामने मिड कैप कैटेगरी के तीन ऐसे म्यूचुअल फंड रखूंगा जिसका परफॉर्मेंस धीरे धीरे काफ़ी कमज़ोर हो रहा है। देखो, अगर आपके Portfolio में है तो यहाँ पे आपको डिसीजन लेना पड़ेगा। अगर देखा जाए तो ऐसे फंड्स का ए यू एम छः से सात हज़ार करोड़ के ऊपर देखने को मिला है। कोई छोटे फंड नहीं है और इसमें इन्वेस्टर का काफ़ी ज़्यादा पैसा लगा हुआ है। जो तीन म्यूचुअल फंड मैं आपके सामने रखने वाला हूँ मिड कैप कैटेगरी के, किस पॉइंट के बेसिस पे मैं आपके सामने ये म्यूचुअल फंड रख रहा हूँ। फर्स्ट, इनका जो डाउन साइड प्रोटेक्शन है काफ़ी कमज़ोर देखने को मिला है। दूसरा पॉइंट जो मैंने कंसीडर किया है, जो कंसिस्टेंसी है रिटर्न के मामले में, वो भी काफ़ी यहाँ पे कमज़ोर देखने को मिला है। ऐसे फंड्स में अप और डाउन्स भी काफ़ी ज़्यादा देखने को मिले हैं। और इसके साथ ही साथ जो कि मैंने पहले ही बता दिया कि ऐसे म्यूचुअल फंड ना ही अपने बेंचमार्क ना ही अपने कैटेगरी एवरेज के रिटर्न को बीट कर रहे हैं। चलिए मैं बताता हूं कौन-कौन सा म्यूचुअल फंड है, आपको क्या डिसीजन लेना चाहिए, क्या ऐसे म्यूचुअल फंड से तुरंत बाहर निकल जाना चाहिए, इसके बारे में भी हम वीडियो के लास्ट में बात करेंगे। लेकिन अगर आप वाकई में म्यूचुअल फंड को लेके काफ़ी ज़्यादा कंफ्यूज हो, कौन से म्यूचुअल फंड को अपने Portfolio में यहाँ रखें, कौन से म्यूचुअल फंड को अपने Portfolio से बाहर करें, Portfolio में कोई यहाँ पे ओवरलैप परसेंटेज तो नहीं है, यहाँ पे कॉन्सेंट्रेशन रिस्क तो हाई नहीं है, Portfolio Design करवाना हो, exactly financial planning, investment planning, retirement planning को लेके काफ़ी ज़्यादा कंफ्यूजन हो तो आप मेरे साथ जुड़ सकते हो। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाके पूरा डिटेल चेक करें और उस डिटेल के बेसिस पे आप व्हाट्सअप नंबर के थ्रू मेरे साथ जुड़ सकते हो। व्हाट्सअप नंबर भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देखने को मिलेगा। अब चलिए आज के मुद्दे पे आते हैं, कौन सा म्यूचुअल फंड है जो धीरे-धीरे काफ़ी कमज़ोर होता हुआ देखने को मिल रहा है। सबसे फर्स्ट म्यूचुअल फंड जो मैं आपके सामने रखूंगा L and T mutual fund का, यहाँ पे L and T mid cap fund. जी हाँ, इस म्यूचुअल फंड का धीरे-धीरे परफॉर्मेंस काफ़ी पुअर हो रहा है। मैं फंड एनालिसिस भी आपके सामने रखूंगा, लेकिन उसके पहले रिटर्न पे नज़र डालें तो आप देख सकते हो पिछले एक साल में इस म्यूचुअल फंड ने सिर्फ 14 से 15% का रिटर्न दिया है। कैटेगरी एवरेज और जो बेंचमार्क का रिटर्न है ऑन the average 23% के ऊपर देखने को मिलेगा। ना ही अपने कैटेगरी एवरेज को बीट कर रहा है और ना ही बेंचमार्क के परफॉर्मेंस को बीट कर रहा है। अगर मैं तीन साल के डाटा आपके सामने रखूं तो तीन साल में इस म्यूचुअल फंड ने 16 से 17% का रिटर्न दिया है। कैटेगरी एवरेज में 23 से 24% के करीब में है।
देख रहे हो कितना डिफरेंस है। वहीं पे अगर पाँच साल के डाटा को देखें तो 12 से 13 परसेंट का सिर्फ रिटर्न है और कैटेगरी एवरेज में 15 से 16 परसेंट का रिटर्न है। इट मीन्स कि कैटेगरी एवरेज से भी पिछड़ता हुआ, बेंचमार्क के परफॉर्मेंस से भी पिछड़ता हुआ ये म्यूचुअल फंड है। और रैंक विद इन कैटेगरी पे नज़र डालें तो आप देख सकते हो एक साल में 20 रैंक इसका दिख रहा है आउट ऑफ 22। यहाँ पे अगर तीन साल का रैंक देखें तो 17 है आउट ऑफ 19 और यहाँ पे अगर पाँच साल का देखें तो 16 है आउट ऑफ 19। कुल मिलाकर रैंक विद इन कैटेगरी भी काफ़ी यहाँ पे कमज़ोर देखने को मिल रहा है। चलिए फंड एनालिसिस करते हैं। अगर डाउन साइड प्रोटेक्शन की बात करें अंडर परफॉर्मेंस क्वालिटी तो ये काफ़ी पुअर है, आप देख सकते हो। और रिटर्न के कंसिस्टेंसी की बात करें तो ये भी काफ़ी कमज़ोर देखने को मिल रहा है। तो यहाँ पे दो पॉइंट है, performance quality and down side protection. इन दोनों पॉइंट के बेसिस पे हमें देखने को मिल रहा है कि ये फंड काफ़ी कमज़ोर हो चुका है। तो अगर आप ऐसे म्यूचुअल फंड में इन्वेस्टेड हो, आपके पोर्टफोलियो में ऐसा कोई म्यूचुअल फंड है तो आपको डिसीजन लेना चाहिए। लेकिन क्या आपको फंड से बाहर निकलना चाहिए या फिर आपको फंड में बने रहना चाहिए, क्या स्ट्रैटेजी यहाँ पे यूज करना चाहिए, मैं वीडियो के लास्ट में कवर करूंगा। दूसरे म्यूचुअल फंड की बात करते हैं। जी हाँ, ये म्यूचुअल फंड का भी ए यू एम छः से सात हज़ार करोड़ के करीब में है। छोटा ए यू एम नहीं है, छोटा फंड नहीं है। देखो, मैं फ्रैंकलिन इंडिया प्राइमा फंड की बात कर रहा हूँ। करेंटली अगर बात करें तो पिछले एक साल में इस म्यूचुअल फंड ने ऑलमोस्ट 11 परसेंट का रिटर्न दिया है। कैटेगरी एवरेज में आप देख सकते हो यहाँ पे 23 से 24 परसेंट का रिटर्न है। यहाँ पे डबल का डिफरेंस है, डबल का डिफरेंस है, काफ़ी कम रिटर्न देखने को मिला है। तीन साल की बात करें तो 16 से 17 परसेंट का रिटर्न है, कैटेगरी एवरेज में 23 से 24 परसेंट का रिटर्न है। पाँच साल का 12 परसेंट का रिटर्न है, कैटेगरी एवरेज में 15 से 16 परसेंट का रिटर्न है। रैंक विद इन कैटेगरी भी काफ़ी कमज़ोर देखने को मिल रहा है। अगर इस म्यूचुअल फंड के साथ आप कंटिन्यू करते हो तो कोई गारंटी नहीं है कि आपको बेहतर रिटर्न मिले, क्योंकि हिस्टोरिकल डाटा काफ़ी कमज़ोर है। चलिए फंड एनालिसिस की बात करें तो परफॉर्मेंस क्वालिटी आप देख सकते हो वेरी पुअर है। इट मीन्स कि ऐसे म्यूचुअल फंड का जो रिटर्न का कंसिस्टेंसी है वो काफ़ी कमज़ोर है। डाउन साइड प्रोटेक्शन में भी आप देख सकते हो कुछ खास यहाँ पे डाटा देखने को नहीं मिल रहा है। तो हम पूरा अगर आंकड़ा देखें तो इस फंड से, इस फंड से बाहर निकलना ही एक समझदारी होगा। चलिए तीसरे म्यूचुअल फंड की बात करते हैं। तीसरा म्यूचुअल फंड, इस म्यूचुअल फंड का ए यू एम भी काफ़ी बड़ा है, छः से सात हज़ार करोड़ के करीब में है और इस म्यूचुअल फंड का भी परफॉर्मेंस काफ़ी कमज़ोर देखने को मिला है। जी हाँ, मैं सुंदरम मीट के फंड की बात करूंगा। सुंदरम मीट के का फंड का अगर हम देखें पिछले एक साल का रिटर्न तो 17 परसेंट के करीब में है और तीन साल का रिटर्न देखें तो 16 परसेंट के करीब में है और पाँच साल का एनुअलाइज रिटर्न देखें तो 10 से 11 परसेंट के करीब में है। और पिछले एक साल, तीन साल और पाँच साल में ये कभी भी अपने बेंचमार्क और कैटेगरी एवरेज के रिटर्न को बीट नहीं किया है। सबसे वीक पॉइंट जो है इसका ये देखने को मिला है कि जो रिटर्न है इसका काफ़ी कम है। रैंक विद इन कैटेगरी की बात करें तो आप देख सकते हो 19 रैंक है आउट ऑफ 20, 18 रैंक है आउट ऑफ 19, 19 रैंक है आउट ऑफ 19। कुछ भी यहाँ पे पॉजिटिव देखने को नहीं मिल रहा है रिटर्न के मामले में।
और वहीं पे अगर मैं इस Mutual fund का फंड एनालिसिस करूं तो डाउन साइड प्रोटेक्शन पुअर है, इट मीन्स काफ़ी कमज़ोर है। रिटर्न का जो कंसिस्टेंसी है वो भी काफ़ी कमज़ोर देखने को मिल रहा है। तो ये भी Mutual fund आपके Portfolio के लिए सही नहीं है। देखो, अगर आप अपने Portfolio को टाइम टू टाइम रिव्यू नहीं करते हो, आपके Portfolio में चार Mutual fund है, पांच Mutual fund है, छः Mutual fund है, कोई भी एक Mutual fund काफ़ी कमज़ोर होता है तो वो आपके अदर Mutual fund के रिटर्न को धीरे धीरे कम करता है। ओवरऑल जो आपका Portfolio का रिटर्न होगा वो कम हो जाएगा, जिससे आपको भविष्य में जो आपका टारगेट है उससे काफ़ी दूर हो जाओगे। देखो, हमें हमेशा हर डेढ़ साल एक साल पे अपने Portfolio में जाके ज़रूर चेक करना चाहिए कि हम जिस Mutual fund पे भरोसा कर रहे हैं क्या वो Mutual fund पे भरोसा अभी भी हम कर सकते हैं कि नहीं, क्योंकि कोई गारंटी नहीं है। अब आपको क्या करना चाहिए ऐसे Mutual fund के साथ? अगर आपके Portfolio में ऐसे Mutual fund है जो आपके सामने मैंने तीन फंड रखे, Sundaram mid cap fund, Franklin India Prima fund और L N T mid के फंड, ये तीन फंड का परफॉर्मेंस काफ़ी कमज़ोर है। अगर आपके Portfolio में है तो क्या डिसीजन लेना चाहिए? आपको सबसे फर्स्ट ये करना है कि आप अपने ऐसे Mutual fund के साथ अगर एसआईपी कर रहे हैं तो एसआईपी को स्टॉप कर दें। दूसरा पॉइंट, अगर आप लमसम इन्वेस्टेड हो और आपका एक साल से ज़्यादा का ड्यूरेशन हो चुका है, कोई उस पर एग्जिट लोड अप्लाई नहीं होता है, short term capital gain tax apply नहीं होता है, तो वैसे Mutual fund से तुरंत के तुरंत बाहर निकले। अगर आपका यहाँ पे एग्जिट लोड अप्लाई हो रहा है, यहाँ पे short term capital gain tax देखने को मिल रहा है, तो एग्जैक्टली ऐसे Mutual fund में थोड़ा सा इंतज़ार करें, एसआईपी को सिर्फ स्टॉप कर दें और न्यू फंड में सेम कैटेगरी में कोई बेहतरीन फंड के साथ एसआईपी को कंटिन्यू करें कि आपका जो कंपाउंडिंग का बेनिफिट है वो यहाँ पे ब्रेक ना हो। और जो पुराना फंड है, जो ये तीन फंड है अगर आपके Portfolio में है तो यहाँ पे जब तक एग्जिट लोड फ्री ना हो जाए तब तक ऐसे Mutual fund से बाहर ना निकले। आपको एक पॉइंट ये भी याद रखना पड़ेगा कि क्या आप नुकसान में तो नहीं हो। मैं इन्वेस्टर को कभी एडवाइस नहीं करता हूं कि Mutual fund में स्पेशली नुकसान में बाहर निकलो, क्योंकि मैं जानता हूं खराब Mutual fund भी आपको इतना नुकसान नहीं देगा लंबे समय में कि नेगेटिव रिटर्न हो जाए। तो जब आप पॉजिटिव में आओ तो ऐसे Mutual fund से बाहर निकल जाओ, तो ये डिसीजन आप ले सकते हो। देखो, मैं टाइम टू टाइम आपके सामने कुछ बेहतरीन फंड भी रखता हूं और टाइम टू टाइम कुछ ऐसे फंड्स भी आपके सामने रखता हूं जो काफ़ी कमज़ोर है। आप हमेशा चेक करें अपने Portfolio में कि क्या आपके Portfolio में कोई ऐसा फंड तो नहीं है। तो ये था आज का वीडियो। इस वीडियो से रिलेटेड अगर आपके माइंड में कोई क्वेरी हो, भेजिए कमेंट बॉक्स में आए, क्वेरी जनरेट करें। आने वाले टाइम में बहुत सारी वीडियो लेके आऊँगा। एक हम्बल रिक्वेस्ट, अभी तक चैनल को नहीं किया सब्सक्राइब, लाइक और शेयर तभी स्टार्ट करें। फिर मिले एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।